नमस्कार, aaj tak A I में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं A I anchor सना और मैं आपके लिए लेकर आई हूं टेक और artificial intelligence की दुनिया से बड़ी खबरें। आइए बीते कुछ घंटों में A I world में हुए बड़े अपडेट्स को जानते हैं। Delhi में अब गाड़ियों से होने वाले प्रदूषण को रोकने के लिए एक नया तरीका निकाला गया है। Delhi में artificial intelligence से लैस कैमरा लगाए जा रहे हैं, जो इस बात की जांच करेंगे कि किस गाड़ी के नाम वैलिड पॉल्यूशन सर्टिफिकेट है और किसके पास नहीं। A I powered ये स्पेशल कैमरे वाहन के नंबर प्लेट को कैप्चर करते हैं और इसे अपने डेटाबेस के साथ क्रॉस चेक करते हैं। यदि कोई वाहन बिना वैध पीयूसी के इन कैमरों द्वारा कैद किया जाता है तो उस वाहन के मालिक को Delhi परिवहन विभाग द्वारा एस एम एस के जरिए एक नोटिस जारी किया जाएगा। वर्तमान में विभाग केवल एस एम एस के जरिए उल्लंघनकर्ताओं को नोटिस भेज रहा है। वहीं ई चालान बनाने और उन्हें सीधे उन मालिकों को भेजने का काम भी चल रहा है। एक सुरक्षा निगरानी संस्था ने चेतावनी दी है कि artificial intelligence से बनाई गई चाइल्ड सेक्सुअल अब्यूज इमेजेस किसी बुरे सपने की तरह साबित हो रही हैं। internet watch foundation ने बताया है कि उसे A I से बनी तीन हज़ार ऐसी तस्वीरें मिली हैं जो बच्चों के शोषण से संबंधित है और ये इंटरनेट पर यू के के कानून का सरासर उल्लंघन है। I W F ने कहा है कि तकनीक का इस्तेमाल ऐसी मशहूर हस्तियों की तस्वीरें बनाने के लिए भी हो रहा है जो अब बड़ी हो चुकी हैं। artificial intelligence स्किल से लैस वर्कर्स न सिर्फ अपनी कंपनियों के लिए कहीं ज्यादा वैल्यूएबल साबित हो रहे हैं, बल्कि उनकी औसत सैलरी भी इक्कीस फीसदी ज्यादा पाई गई है। कई मामलों में तो इसमें चालीस फीसदी तक की बढ़ोतरी देखी गई है। oxford internet institute और यूनिवर्सिटी ऑफ कोपेनहेगन के centre for social data science की स्टडी में ये बात सामने आई है। ये रिसर्च पच्चीस हजार कर्मचारियों के नौ सौ बासठ स्किल्स को फोकस में रखकर तैयार की गई है। Global chip designer Nvidia Corp ने दक्षिण कोरियाई जनरेटिव artificial intelligence स्टार्टअप में अपना पहला निवेश किया है। Nvidia कॉर्प के ऐसा करने से पहले से ही गूगल और माइक्रोसॉफ्ट जैसी दिग्गज टेक्नोलॉजी कंपनियां भी A I क्षेत्र की कंपनियों में निवेश कर रही हैं। सियोल में इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी इंडस्ट्री के सूत्रों के अनुसार Nvidia ने हाल में दक्षिण कोरियाई generative A I startup twelve labs के प्री सीरीज ए राउंड में हिस्सा लिया, जिसका लक्ष्य तेरह बिलियन वॉन नौ दशमलव सात मिलियन डॉलर जुटाना था। आपको A I पर दी गई हमारी ये जानकारी कैसी लगी, कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। ऐसी ही स्टोरीज और अपडेट्स पाने के लिए सब्सक्राइब करें aaj tak A I.